कम्प्योटर की चौथी PD इस वीडियो में हम कम्प्योटर की चौथी PD के बारे में जानेंगे चौथी PD की अवदी 1971 वर्तमान थी जो बड़े पैमाने पर इंटेग्रेशन LSI और बहुत बड़े पैमाने पर इंटेग्रेशन VLSI उप्योग करते हैं एक माइक्रो प्रोसेसर की मदद से चौती जेनरेशन के कम्पीटर्स बनाए गए थे हार्डवेय प्राद्योगी की इस्टेमाल की गई तक्नीक लार्ज स्केल इंटेग्रेशन लसाई और बहुत बड़े पैमाने पर इंटेग्रेशन वी लसाई सर्कित है हजारों ट्रांजिस्टर एक छोटे से सिलिकॉन चिप लसाई प्राद्योगी की के प्रयोग में एक ही क्रत किये जाते हैं माइक्रो प्रोसेसर एक चिप है जिसमें लाखों ट्वांजिस्टर और अव्यव रखे हैं और LSI और VLSI प्रोध्योगी की का उप्योग कर बनाया गया है। Semiconductor Memory पहले चुम्बकिय कोर मेमरी की जगा ले लेती है, परिनाम स्वरुप स्टोरेज करने में तेज हो जाता है। मादिमिक स्टोरेज डिवाइस जैसे की चुम्बकिय डिस्क शारिरी काकार में और क्षमता में बड़ी हो जाती है, कम्पीटर के जुर्ने और नेट्वरकिंग एक अन्य महत्वपून विकास है। कई नए ओपरेटिंग सिस्टेम जैसे की MS, DOS और MS Windows इस समय के दोरान विक्सित होई थी। इस जेनरेशन के कम्पीटर्स ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, GUI का समर्थन करते थे। GUI एक उप्योग करता के अनकूल इंटरफेस है, जो उप्योग करता को मेनू और आइकॉंट्स के माधियम से कम्पीटर के साथ इंट्राक करने के अनमदी देता है। उच्चस तरिये प्रोग्रामिंग भाषाओं को प्रोग्राम लिखने के लिए इस्टमाल किया जाता है। बहुत इक उपस्थिती वे पिछली जनरेशन के कम्पीटर की तुल्ना में छोटे होते हैं। कुछ हाथ की हदेली में भी फिट हो सकते हैं। उधारण इंटल 4004 चिप पहला माइक्रोप्रोसेसर था। 1984 में आपल नी माकिन्टोश की शुरुवात की। नवीनतम प्रोध्योगी की और उच्चकुशल कर्मचारी माइक्रोप्रोसेसरों के निर्मान के लिए आविश्चक है। इसले इसे बनाना मुश्किल है। आप्लिकेशन वे बिल्लिंग और कंप्यूटिंग मशीनों की तरह वानिजिक प्रयजनों के लिए व्यापक रूप से उपलब्ध हो गये हैं। कंप्यूटर और अधिक शक्तिशाली बन गया है। नेट्वर्ग बनाने के लिए वे एक साथ जोड़े जा सकते हैं, जो अंत में इंटरनेट के उप्योग के विकास के लिए निरत्रत्व करता है।